हलो फ्रेंट्स जैसा कि आप जानते हैं क्रिकेट में नो बॉल करना किसी भी गेंड बाज को अच्छा नहीं लगता और अगर गलत समय पर नो बॉल हो जाए तो करोडों दिल तूट जाते हैं इसका भारी खाम्याजा भी भुगतना पड़ जाता है और ICC चैंपिन्स ट्रॉफी के फाइनल में बुमरा दोरा की हुई नो बॉल हर भारती क्रिकेट प्रेमी को काफी समय तक याद रहेगी वैसे कोई भी गेंड बाज जान बूच कर ये गलती नहीं करता बस स्वयम पर काबू ना रख पाने से ये त्रिटी हो जाती है लेकिन इस वीडियो में हम आपको बताएंगे उन गेंड बाजों के बारे में जिनोंने आज तक एक भी नो बॉल नहीं फेकी और ये सबी गेंड बाज कोई नए गेंड बाज नहीं हैं सब अपना लंबा करियर खतम कर चुके हैं तो चलिए फ्रेंड्स बात करते हैं ऐसे गेंड बाजों की अगर आप भारती हैं तो ये बहुत ही खुशी की बात है क्योंकि इस सूची में सबसे उपर जो नाम है जिनोंने आज तक नो बॉल नहीं फेकी उनका नाम है कपिल देव उनको आप गेंड बाज बोलिए आल राउंडर बोलिए ये बोलिए भारत के कप्तान उन्होंने अपने 131 टेस मैच और 225 वंडे में एक भी नो बॉल नहीं फेकी जो की काफी हैरान करने वाला तथ्य है उनके अलावत चार और ऐसे गेंड बाज हैं जिन्होंने आज तक नो बॉल नहीं फेकी कपिल देव के बाद नमबर आता है इयान बॉथम का जो इंगलेंड के लिए खेले हैं उन्होंने 16 साल क्रिकेट खेली है और 102 टेस्ट मैचिस और 116 वंडे मैचिस में एक भी नो बॉल नहीं फेकी इसके बाद नाम आता है पाकिस्तानी गेंड बाज इमरान खान का जिन्होंने अपनी गेंड बाजी का लोहा सारे विश्व में मनवाया है उन्होंने कुल 88 टेस्ट और 175 वंडे मैचिस खेले हैं इस सूची में अगला नाम है डैनिस लिली का जो अस्ट्रेलिया के लिए खेले हैं उन्होंने कुल 70 टेस्ट मैचिस ही खेले हैं कुल पांच गेनबाजों की सुची में पांचवे गेनबाज हैं लांस गिब्स जो वेस्ट इंडीज के लिए खेलते थे उन्होंने कुल 89 टेस्ट और तीन वंडे मैचिस खेले हैं इस सुची में एक तथ्य आप ये जोड सकते हैं कि उस समय नो बॉल पकड़ने वाली तकनीकों का इतना जादा इस्तेमाल नहीं होता था तो हो सकता है कुछ चीजें अंदेखी रह गई हों परंतु आधिकारिक तोर पर बात करें तो इन गेनबाजों ने आज तक कोई नो बॉल नहीं फेकी है हम आशा करते हैं कि भविश्य में इस सुची में और गेनबाज जुड़े देखिए क्योंकि सीबी चैनल आपके लेके आता है वो सब जो आप जानना चाहेंगे